दोस्तों नमस्कार कैसे हैं, आप लोग उम्मिद करते हैं, बहुत अच्छी होंगे चलिए, आज हम बहुत ही महत्पून टॉपिक लिएक आपके बीच लेका है है गुठना की समस्या, गुठना कट-कट क्यों करता है, गुठना कट-कट करने का वाज क्यों होता है, गुठना जाम क्यों हो जाता है, इस इक बाड़े हम जानते हैं, तो गुठना कट-कट होने का पहले चलिए कारण जानते हैं, कि गुठना ग्रिस कमना, गुठना कट-कट क् आगाघन, पर दनतायत, अदी आपका शरीर में बीतामीन D की डिफिसेंसी हो गई है, केलसियम की डिफिसेंसी हो गई है यह रवान, फिर आपका सैनवियल फिलूड वहां का घट गया है? आपके दो हड़ी होते हैं जोएंट में उसको लुबिडिकेशन का काम करते हैं, मोमेंट करते हैं, अधी वो सुख जाए, वो कम जाए, उस बज़े से भी आपको कट-कट की अबाज आएगी घुटना, जाम हो जाएगा, घुटना का मोमेंट रूख जाता है, तो डॉक्टर क किएगा वास्रूम करने बैठते हैं, ट्वालेट करने बैठते हैं, तो उठ नहीं पाते हैं, मतलब पैर मोड नहीं पाते हैं, फॉल्ट नहीं कर पाते हैं, सीरी पर चट नहीं पाते हैं, कोई भी अन्बैलेंस उपर नीचे कर नहीं पाते हैं, घुटना जाम होगा, स्टि दर्द होड़ा है, मोमेंट ने कर पाते हैं, बहुत सिभीर दर्द होड़ा है, उठ बैटने पाते हैं, मेरा तो कोई भी रूटिनली जो हम वर्ग करते हैं, वो भी करना मुश्किल हो गया है, तो इसको हम कुछ ऐसी हमेपैथिक दवाई भी देते हैं, जो कि आपको ये मेंट रस्टक्स, रस्टक्स दो सो पावर में, दो दो बून करके भर दिन में तीन बार दीजिएगा, ये आपको क्या करेगा, मोमेंट को मेंटेन करेगा, और इसके साथ जादा कट-कट की अबाज आड़ी है, गुटने में, क्रैकिंग साउंड हो रही है, इसके लिए हम देते ह अंगस्तुरा, ये शिक्स पावर में दीजिएगा, दो दो बुन करके तीन बार अधी घुठना, कार्टिलेज, वहां घिस गया है, उस जैसे सूजन हो गया है, स्टिफनेस जादा हो गई है, एक बायो केंबिनेशन, केलकेडिया फ्लोर 6X, बायो केंबिनेशन, केलकेडिय समय तक दीजिएगा, इसी तरक नए वीडियो आपके लिए के आते हैं, अधी वीडियो अच्छा लगा, तो मेरे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें, धन्यवाद,